इस वीडियो के माध्यम से अमुलिया का एक बहुत ही बेतरिन प्रोडक्त लेकर आया हूँ इसका नाम है अमुलिया सक्क्ति बर्दकरस जो कि 500 एमेल का आज हम मैं बारे में बात करने आज हम इसे किया थाखी करना चाहिए ताकि यह ज़्यादा काम करें तो इन सारी चीज़ों पर मैं आज बात करने बाला हूँ अगर आपको अच्छे से जनकारी चाहिए अमुल्या सक्ति बर्दक रस्त के बारे में जो की 500 मेल का रास है तो आप मेरे साथ वीडियो के अंतक बने रहें ताकि आपको अच्छे से जन करने के लिए इस बेल आइकन को दवाना ना भूलें तो चलिए आज का वीडियो सुरू करते हैं फ्रेंड जैसा कि आप देख पा रहे हैं यह अमुल्या हब्स कंपनी का एक बहुत ही अच्छी मेडिसीन देकर आया हूँ आपके सामने इसका नाम है सक्ति बर्दक रस्त जो अर्थात बहुत सारे जड़ी गूटियों का एक बहुत ही अनुठा मिस्रान है इसे बहुत ही अच्छी तरीका से लिसर्ण करकर एक बहुत बहुत ही बेतरीन मेडिसीन त्यार किया है अमुल्या हब्स कंपनी ने और यह जो है अच्छा स्वास्ति बनाय में हमारी मदद करत है और शहीर के फूर्ट सिस्टम को उर्जा परदान करता है यानि आप इस मडिसम को यूज में लेते हैं तो आपके जो शहीर है वह की उर्जा से भरे पुड़े रहेंगे आप इसे जब तक इस्तमाल में करते रहते हैं अगर आप इसे चार से पाच मिन लगतार यूज में ले देते हैं तो आपके जो सहीर है वो काफी स्ट्रॉंग हो जाएंगे और आपके सहीर के जो एमिन सिस्टम है वो काफी बढ़ जाएगी जिसे कि आपके सहीर कोई भी छोट सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप इस मेडिसीन को युज में लेते रहते हैं तो यह उज्जात परदान करें करें लेकिन उसके साथ साथ यह एंटी ऑक्सिडेंट इसमें पाया जाते हैं इस मेडिसीन में जो कि हमारे से जो भी सेले परदार्त है उसको यह नस्ट कर दे है यानि आप इसे हम मुल्या रस को इस्तमाल में लेते हैं तो आपके सहीर में यानि आपके सहीर में कोई भागो जिसे कि आपके सहीर में जो ही पाट से कमजोड है या फिर आपके पेट में कोई समस्चा है आपको खाना पच नहीं पा रही है या आपको बार बार भुमैट कि इस होती है यह उसको यह काफी बढ़ा दिती है जिसे यह जो खाना है जो कि आपको असानी सि पच सके और ईन सारी समस्याओं से आपको शूटकारा दिला सकती है यह अमुलिया रभी और यह जो अमुलिया रसा या पेट के समस्याम को तो दूर करता ही है लेकिन यह जो रोग पर्ति रोधक छमता को भी या काफी बढ़ा देती है यानि आपके सहीं में जो कुई छोटे मुटे जो बीमारी हमेशा होते रहती है जैसे कि सर्दी कासी जुखाम लेकिन me yer the autosat 구bathि उपते हैं तो आपको कंदोडिकल कह प्रोडम्स होती है तो आप उस्तिति में भी आप यह अमुलिया अगर आप इस्तमाल करते हैं तो आपको ताजगी रहेगी और कापी सक्तिसाली रहेगी इसे कि आप सभी काम मुख को आप सही समय पर कर सकते हैं क्यंकि इसमें एलोवेरा, आमला, तूलसी, गिलोय और वीट क्रास का सही मत्रा में उपयोग किया गया है अगर हम इसके टोजेज के बारे में बात करें कि आप इसे किस तरह आप इसे इस्तमाल में ले सकते हैं तो 20-30 ml अमुल्या का जो रस है इस डबे के अंदर इसको आपको निकाल लेना है इस धकन में जैसा कि आपको उपर में दीख पारा होगा यह धकन इसमें दिया गया है तो इसी में आपको 20-30 ml अमुल्या के रस निकालने ना है और शुबा और साम को आपको खाली पेट यानि खाना खाने के पहले आपको 20-30 ml आपको सेवन करने ना है इस अमुल्या रस को तभी आपको इसके फाइदे बेतरीन आपको देखने को मिल सकते हैं कि देखिए यह जो अमुल्या है हब का यह सकति वर्दक राशा यह वह 500 ml का है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे देखिए मैं और भी आप इसके चीजों है जो कि आपको दिखाने का परियास कर रहा हूं देखिए इसकी जो प्राइस है वह 620 रुपी शायद आपको दिख यह बाहने का प्रियन जाते हैं तो आप और चाते हैं तो आप सबी cafe कर सकते हैं यह पिर आप इसे पथी मेंदेशिन की सबसे वरी यह वड़ी फासेतिया है कि अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो ये जो है वह 6-6-7 बढ़ाने में बहुत ही कारिगर है जैसे कि इसे बहुत सरा जड़ी गुटियों को मिला कर इस मेडिसीन को त्यार किया गया इसे क्या होता है कि पूस अगर इसे इस्तमाल मिलेते तो उनके जो स्चेक्स छमता होती है वो काफी बाड़ जाती है जिस्ते की पूसों के लिए यह बहुत ही बेतरी रस मान जाता है अगर इसे इस्तमाल में लेते हैं तो अगर हम इसकी एस्पाइडेट के बारे में बात करें कि इस मेडिशिन के स्पाइडेट क्या है तो इसकी एस्पाइडेट लगवग जो होती है वो लगवग दो साल होती है यानि आप इसे दो साल तक आप इसे इस्तमाल में ले स यह जो काय कल्प और सईर को मजबूत करने के लिए परभावी है और सुरचित अरवेदिक सुत्र यह स्वस्त और मजबूती परतिरच्छा पर्यान का निर्मान करता है यह पुरुश सक्ष्य में बृधि शुक्रानु लगल ने काम करती है तो तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था लेखिए यहां पर लिखा गया 100% नेच्रल पोड़क्ट है इसकी कम पोजीशन है परतेक 100 ml में की तरह इसकी कम पोजीशन मिलाई गई है इसमें तो सफ्याद मुष्ली के बारें बात करें तो इसमें 10% सफ्याद मुष्ली डाला गया ह पॉंच 10% डाला गया है विधारी गंदा जो कि है 10% मिलाए गया है आमला 8% सलाब गठा 8% अस्वगंदा 7% सतावरी 7% एलोवेरा 7% तूलसी 5% विटगरास 5% कुलांचन 5% ब्रामनी 5% गोकुरू 5% बेहदा 4% हरद 4% तो इसमें लगवग 10-12 कंपोजिशन को इस मेडिसीन को बनाने में यूज किया गया है जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है खासकर मेल्स के लिए क्यूंकि मेल्स के लिए बहुत नेसेसारी सीरप है यानि कहे तो रशा है तो अगर इसे इस्तमाल मिलते हैं तो इसके आपको बहुत सारे फाइदे आपको देखने को मिल सकते हैं सबसे ज्यादा ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको इस्तमाल में लेने से पहले आपको खाली पिट में ही आप इसका इस्तमाल करें तभी आपको बेड़ा रियर्ट आपको देखने को मिल सकते हैं आने था नहीं तो अगर आप इसे इस्तिमाल करना चाहेंगे तो आप दिन में दो बार या आपको आप सकता करने साथ तीन बार भी ले सकते हैं तो फ्रेंड्स मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको Amalia Hubs Company के एक बहुत ही बेतरी मेडिसीन के बारे में आज बहुत सारे चीजों के बारे में बात कियें जैसे कि इसके क्या-क्या फायदे हैं और इसे किस तरह परयोग मिले ता कि यह ज्यादा फायदे मन सावित हो तो इन अएशनवागर्स में बीडियो को आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक सेब्सक्राइब और दोस्तों साथ सेयर करना पूलें क्योंकि मैं इस तरह के बनाने के लिए बहुत मेंनत करता हूं तो आप से अनुरूद है कि आप मेरे साथ दें ताकि मैं इस तरह का चाहिए कोई भी और मेडिस्टिंग के बारे में या कोई भी और रर्स के बारे में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जहूर करें ताकि मैं इस तरह के वीडियो आपके लिए जहूर लाओं